प्यारे छात्र छात्राओं, मोडर्न स्टेडी सेंटर के हिंदी प्रभाग में आप लोगों का हर्दिक स्वागत है और आज हम पाट मिसे पर बात करेंगे साइस 2020 में जो प्रस्ण पूछे गए उन्हीं प्रस्णों पर चर्चा होगी तो मोटे तोर पर एक अच्छी तैयारी के संकल्प के साथ हम पाट सुरू करते हैं आपको अभी तुरन बताया गया है कि जो संकल्प बहुन वेक्ति होता है जीवन में वही आगे बढ़ पाता है संकल्प के आधार पर बढ़ना एक बड़ी बात है हम आज इसी संकल्प के साथ पाट सुरू करते हैं तो आज का हमारा पाट विष्य है साइंस 210 वेज्ञान 220 में जो हिंदी में प्रशन पूछे गया है उसी प्रशनों पर हम चर्चा करेंगे खासकर वस्तुरनिस्ट प्रशन पर बात करेंगे मुखि रूप से प्रशन पर बात होगी तो हम पाट शुरू कर रहे हैं देख लिजिए इस साल आपको 60 प्रस्ण पूछे गए थे लेकिन जवाब देना था 50 को ही उससे पहले तो 50 ही पूछे आते 50 का जवाब देना है लेकिन अब 60 पूछे गए जिस 60 में जवाब देना था 50 को जिसका instruction यहाँ पर आपको दे दिया गया है तो पहला इसका प्रस्ण है जैपर कास नारायन ने जात्र आंदूलन का नेतृत गब किया जैपर कास वाब ने जात्र आंदूलन का नेतृत 1974 में किया था आपने परहा है 1974 में उनका पहला भाशन हुआ था पटना के गांधी मैदान में, तो इसका उत्तर होगा 1974 A हो जाएगा, दिनकर जी को निम्न में से कौन सा प्रुसकार दिया गया, दिनकर जी को यहाँ पर ध्यान रहे कि पद्म होना चाहिए, धोके से पद्ध लिखा गया है, पद्म भूशन दिनकर जी को मिला था, तो इसका ब्रक्रिकास वाबु ने लिखी आप यहां पर देख लिजिए जैप्रकास नारायन उत्तर सी हो जाएगा और नारिश्वर कल्पित रूप है और नारिश्वर में एक परिकल्पना की गई है दो भगवान भगवती के मेल की बात की गई है आप विकल्प में देख रहे हैं रादा कृष्ण का संकर पारवती का रामसीता गनेश लक्ष्मी तो इसका सही उत्तर होगा संकर और पारवती का संकर और पारवती के मिश्रित रूप का नाम है अर्धनारिश्वर अग्ये के पिता का नाम था अग्ये का ही नाम आप याद र जाएगा देख लीजिए अगे का पूरा नाम सचिदानंद हीरानंद बादसाइन अगे सचिदानंद हीरानंद बादसाइन अगे तो हीरानंद सास्त्री यहां पर नाम है तो इसका उत्तर सी हो जाएगा हीरानंद सास्त्री उनके पिता का नाम था सचिदानंद उनका अपना नाम था और हिरानंद उनके पिदा का नाम था तो इस तरह उनके नाम से उनके पिदा का भी नाम आपको याद रह सकता है डाक्टर हिरानंद सास्त्री सी इसका उत्तर होगा सब्द का प्राइवाची है सब्द का प्राइवाची आप देख रहे हैं नाद निनाद ध्वनी इन जाएगा इनमें से सही जाए सब्ध कॉन लिंग है चाह इसरीडिग है तो आप यह देख रहे हैं के में इस तो है पुरसकार सब्ध का नर्प होगा ए क्विलों हो जाएगा इसका वत्तर वर्ण के अधार पर संधी के कितने भेद होते हैं आप ध्यान रहे पूछने के लिए आपको पूछ दिया गया वर्ण के आधार पर संधी के कितने भेद होते हैं लेकिन आपको मुख्य रूप से याद रखना है संधी के भेद संधी चैप्टर है और उसमें वर्ण के आधार पर पूछे या जैसे भी इसका उत्तर, दक्षिन सब्द कौन संग्या है, दक्षिन दिशावाचक है, एक दिशा का नाम है, तो वह व्यक्तिवाचक संग्या होगा, B हो जाएगा, असोक बाजपेई का जन कब हुआ था, असोक बाजपेई का जन 1921 में हुआ था, असोक बाजपेई का जन, तो C हो जाएगा, कवी ने कहा, क्या है, आपको यहाँ पर option दिया हुआ है, कहानी है, कि नाटक है, कि निवन्द है, कि कविता है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, कविता संग्र है, C इसका उत्तर हो जाएगा, बिनोद कुमार सुकल का निवा सस्थान कहा है, बिनोद कुमार सुकल का निवा सस्थान राइपूर 36 गड़, भी हो जाएगा इसका उत्तर, लोग भूल गये हैं, किसकी रचना है, लोग भूल गये हैं, या रचना रगवीर सहाई की है, रगवीर सहाई की, तो इसका उत्त इसका उत्तर भी हो जाएगा चूना करना मुहावरे का अर्थ है नहीं बोलना अर्थात भी हो जाएगा आकास सब्द का बिलोम पाताल होगा भी हो जाएगा कौन आता है कौन सा सर्वनाम है तो यहां पर कौन आपको प्रस्णबाचक है तो यहां पर देख लिजे प्रस्णबाचक कहा है ए में है तो उत्तर ए हो जाएगा सुवा सब्द कौन लिंग है सुवा सब्द इस्टर लिंग है ए हो जाएगा इसका उत्तर तिब्र बुद्धी वाला क्या कहलाता है तिब्र बुद्धी वाला कुसागर कहलाता है तो इसका उत्तर बी हो जाएगा कपरा सब्द का प्रावाची कपरा सब्द का प्रावाची वसन होगा कप्रा सब्द का प्राइवाची बसन यहाँ पर जो दिया गया है उसमें आपको चुनना है तो बसन हो जाएगा ए इसका उत्तर समाज सब्द का लिंग ने करें समाज सब्द कुलिंग है उत्तर भी हो जाएगा सब्धन 22 पसेरी मुहावरे का अर्थ आप यहाँ पर देख लिजे आपसान अच्छा बुरा सब को एक समझना यही सब्धन 22 पसेरी का अर्थ होगा दी हो जाएगा उत्तर प्रति दिन सब्ध कौन समास है दिन के पहले प्रति लगा हुआ है प्रति अब्य है तो जिस समास का पहला पद अब्य हो वह समास अब्यभाव समास का लाता है तो यहाँ पर आप देख लिजे प्रति दिन अब्यभाव है सी उत्तर इसका हो जाएगा सिव सब्द का विशेशन होगा सिव सब्द का विशेशन सैव होता है सेब देख लिजिए बी इसका उत्तर हो जाएगा धनहीन सब्द कौन सा समास है धनहीन सब्द तत्पुर्श समास हो जाएगा ए हो जाएगा इसका उत्तर चतुराई में कौन सा परत्या है चतुराई में आई परत्या है आई परत्या देख लिजिए डी में है तो इसका उत्तर दी हो जाएगा जर सब्द का बिलोम क्या होगा जर का बिलोम चेतन होता है तो सी हो जाएगा सूक्ती सब्द का संदिविछेद सू जोर उक्ती होगा भी हो जाएगा उत्तर अगनी सब्द का प्रावाची अगनी सब्द के प्रावाची में आप जो ऑप्शन सब्द देख रहे हैं जिसमें सही उत्तर है पावक तो सी हो जाएगा काजल सब्द कौन लिंग है काजल सब्द पुलिंग है बी हो जाएगा उत्तर इतिहास सब्द का वि बाल सब्द कौन लिंग है, बाल सब्द पुलिंग है, बी हो जाएगा, हिमाले सब्द का सन्निविच्चेद, हिम जोर आले, यहाँ पर आप देख रहे हैं A में, A हो जाएगा उसका उत्तर, लोक सब्द का विशेशन होगा, लोक सब्द का विशेशन लोकिक, A हो जाएगा, जैसंक प्रिसाद की नाटिक किरती आप देख रहे हैं यहाँ पर दुरुप स्वामनी जैसंक प्रिसाद की नाटिक किरती है पत्ली सी रचना है तो इसका उत्तर दुरुप स्वामनी हो जाएगा यह हो जाएगा सकुन की तलास किसकी रचना है सकुन की तलास समसेर बहादूर सिंग की रचना है गजल है तो इसका उत्तर भी हो जाएगा हारजीत सीरसक कवता में मसक बाला क्या कर रहा है मसक बाला सरक सीच रहा है हारजीत सीरसक कवता में मसक बाला सरक सीचने का काम करता था तो ए हो जाएगा सुभद्रा कुमारी चौहान के पिता का नाम ठाकुर रामनास सिंग है तो ए हो जाएगा अतिरिक्त सब्द में उपसर्ग है अती तो अती आप देख लिजिए भी तो इसका उत्तर भी हो जाएगा गंगा सब्द का प्रावाची मंदाकनी होगा ए हो जाएगा दात गिनना मुहावरे का अर्थ है दात उम्र का पता लगाना ए हो जाएगा इसका उत्तर विकास सब्द में उपसर्ग है विकास सब्द में उपसर्ग वी है तो वी आप देख रहे हैं ए में ए उत्तर हो जाएग रामानुज सब्द कौन सा समास है। बालकृस्ण भट के पिता का नाम क्या था। किस लेख की रचना है। C हो जाएगा, उसने कहा था, कहानी है, इसमें आप देख रहे हैं सुख मैं जीवन, दिव प्रेम की कहानी, प्रेम पर बलिदान होने की कहानी, इन में से सभी, उपर जितना तीनों कहा गया है, वह तीनों है, तो इसका मतलब हुआ कि D ही हो जाएगा, इसका उत्तर, इन में से सभी, अर्थात इसका उत्तर D हो जाएगा, निम्न में से कौन सी रचना गुलेरी की नहीं है, सुख में जीवन, बुद्धु का काटा, यहाँ पर बुद्ध का काटा लिखा गया, बुद्धु काटा होना चाहिए, उसने कहा था हारे को हरी नाम, कौन सी कहानी नहीं है पुछा जा रहा, तो हरे को हरी नाम, यह दिन करकी रचना है, तो यह D हो जाएगा इसका उत्तर, जया प्रकास नारायन के बच्पन का नाम क्या था, जया प्रकास के बच्पन का नाम बावल था, तो देख रहे हैं, बावल C में है, एक लेक और एक पत्र सिर्षक पाट के लेखा कौन है, एक तक किसने लिखी इसके लेख है कि जगदीश्चन माथुर है तो इसका उत्तर भी हो जाएगा मौहन राकेश रचित नाटक है आप यहां पर देख लिजिए मौहन राकेश का जो नाटक है वो तो आसाड का एक दिन यह हो जाएगा गड़ी आसाड का एक दिन इनहीं की रचना है बाकि दूसरे दूसरे की रचना है तुलसिदास की पत्नी का नाम क्या था तुलसिदास की पत्नी का नाम रतनावली था तो रतनावली आप देख रहे हैं यहां पर भी हो जाएगा हार जित किस प्रकार की रचना है हार जित गद्य कविता है वह गद्य के रूप में कविता है तो यह गद्य कविता भी हो जाएगा जीवन भर का एक सब्द होगा आजीवन सी हो जाएगा इसका उत्तर जिसने किसी बात के नौ होने का बोध हो जिससे किसी बात के ना होने का बोद हो तो इसे को हम क्या कहेंगे नहीं होने का बोद जब यह होगा तो निश्यदवाचक हो जाएगा तो ना होने का बोद हो तो ऐसी सिति में या निश्यदवाचक अर्थात C इसका उत्तर हो जाएगा आगामी सब्द का बिलोम है आगामी का बिलोम बिगत हो जाएगा आगामी का मतलब हुआ आने वाला अब बिगत मतलब बीता हुआ तो इसका उत्तर भी हो जाएगा संबत का संदिविछेद समजोर्बत होगा समजोरबत आप देख लिजे समजोरबत कहा है ये हो जाएगा ये समजोरबत समबत आदर सब्द का विशेशन आदर सब्द का आदर निये हो जाएगा आदर सब्द का विशेशन आदर निये अर्थात इसका उत्तर सी हो जाएगा आदर निये तो इस तरह आपने साथो प्रिशन का उत्तर देख लिया और फिर यहाँ पर आपकी सुद्धा के लिए आंसर सीट भी दे दिया गया है तो इस तरह आपका ये पार्ट पुड़ा हुआ एक आसा उम्मीद के साथ हम लोग पार्ट समात करते हैं कि आप लोग अच्छी तयारी करेंगे धन्यबाद फिर हम लोग दूसरे पार्ट मिलेंगे धन्यबाद